Hello friends, Sangeeta's home tips में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिहार की बहुत ही ज़्यादा फेमस रेसिपी यानी कि litti chokha recipe. और इसे बिल्कुल STREETSTYLE में बनाएंगे हम। साथ में जो ग्रीन वाली चटनी होती है, चटपटी सी खट्टी हरी, वो वाली चटनी भी बनाएंगे और बिल्कुल सिंपल और सादा तरीके से बनाएंगे सारे किचन के सामान से। तो आपके किचन में भी सारा सामान अवेलेबल रहेगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। और जब ये हल्की हल्की ठंड रहती है, अभी ठंडी का मौसम आ गया है, तो हल्की हल्की ठंड में ये लिट्टी चोखा का स्वाद ही डबल हो जाता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए ताकि आपकी भी रेसिपी परफेक्ट बने। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ सबसे पहले हम लिट्टी के लिए आटा लगा के रखेंगे। तो मैंने यहाँ दो कप आटा ले लिया है, ये नॉर्मल गेहूं का आटा है। उसमें हम एक बड़ी चम्मच डाल देंगे अजवाइन, स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक और एक चौथाई चम्मच डालेंगे हम खाने वाला सोडा, यानी कि जिसे मीठा सोडा बोलते हैं, और एक बड़ी चम्मच डाल देंगे हम सरसों का तेल। तो सरसों का तेल का इसमें हम मोयन लगाएंगे, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है लिट्टी चोखा में, सरसों का तेल ही काम में आता है। तो अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे तेल को और अब नॉर्मल पानी से हम आटा लगा के तैयार करेंगे। तो आटा हमें बिल्कुल टाइट जैसा आटा करना है, यानी कि मतलब बहुत ज़्यादा भी टाइट नहीं और सॉफ्ट भी नहीं। जैसे हम बाटी का बनाते हैं ना, राजस्थानी लोग जैसे बाटी की आटा बनाते हैं, सेम वैसा ही बनाना है हमें, लेकिन बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करना है। तो ये आटा लग के हमारा तैयार हो गया है। इसे रेस्ट के लिए दस से पंद्रह मिनट रख देंगे। और ये देखिए मैंने लिया है सत्तू। सत्तू बनाने के लिए ये मैंने चना दाल, जो पप्ड वाली चना दाल आती है दलिया, उसका आटा बना के लिया है। तो वो पप्ड वाली दाल को मैंने पीस के लिया है मिक्सी में। तो ये आटा तैयार हो गया है। और अगर आपके पास ये नहीं है तो आप बेसन को भून के भी ले सकते हैं। तो उसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई दो चम्मच हरी मिर्ची, एक बड़ा साइज का प्याज बारीक कटा हुआ, अदरक लहसुन का पेस्ट और फ्रेश हरा धनिया, और स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक। और इसमें भी जाएगा एक चम्मच सरसों सरसों का तेल और एक बड़ी चम्मच ही डालेंगे इसमें अजवाइन, एक बड़ी चम्मच डालेंगे कलौंजी और एक नींबू का जूस डाल देंगे। तो ये सत्तू हमारा बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होगा। और अब डालेंगे एक ख़ास मसाला, यानी कि अचार का मसाला। तो दो चम्मच हम अचार का मसाला डालेंगे, जो केरी का अचार होता है वो डालेंगे, या तो आप मिर्च का अचार है तो उसका मसाला भी डाल सकते हैं। तो अचार का मसाला डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और ये देखिए इस तरह से मुट्ठी बन रही है, तो ये हमारा सत्तू बिल्कुल परफेक्ट है। तो सत्तू हमारा रेडी हो गया है। तो चलिए आगे की प्रोसेस शुरू करते हैं।
तो यहाँ देखिए मैंने ये बाटी वाला कुकर लिया है, तो इसमें ही मैं बैंगन और टमाटर को भून लूँगी। आप चाहे तो डायरेक्ट गैस पे भी भून सकते हैं। तो इसे पहले ऑयल से ग्रीस कर लेंगे, ऑयल अच्छे से लगा लेंगे बैंगन को, टमाटर को, ताकि अच्छे से ये भून सके। आप इसे डायरेक्ट थोड़ा सा तेल डाल के भी फ्राई कर सकते हैं काट के। मैं इस तरह से ये बाटी कुकर में भून रही हूँ और ये चार टमाटर लिए हैं, तो टमाटर को भी इस तरह से ऑयल लगा के भूनने के लिए रख देंगे। और इसे बीच में से इस तरह से चीरा लगाएंगे तेल लगाने के बाद, और इस इस तरह से इसमें लहसुन डाल देंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। बहुत ही मतलब लहसुन का फ्लेवर बैंगन के अंदर चला जाता है भूनते टाइम, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो जब तक हमारे बैंगन और टमाटर भून रहे हैं, आटा भी हमारा 10 से 15 मिनट हो गया है, तो इसको एक बार फिर से मसल लेंगे और छोटी सी लोई लेंगे और इसे अच्छे से चिकना करके इस तरह से लोई बना लेनी है। और फिर जैसे हम कचौरी भरते हैं ना, सेम वैसे ही इस तरह से गोल गोल करके खड्डा कटोरी जैसे बना लेंगे। और इसमें दो चम्मच हम डाल देंगे सत्तू, तो एकदम अच्छे से सत्तू भरेंगे। ये देखिए दो चम्मच भर के, और जैसे हम कट कचौरी को बंद करते हैं वैसे ही सेम हमें बंद करना है इस तरह से। तो ये देखिए इस तरह से बंद कर देना है, तो ये बहुत ही बढ़िया फीलिंग इसमें हो जाएगी। और इस तरह से एक बार राउंड कर दीजिए सेम बाटी के जैसे, और ये हमारी लिट्टी तैयार हो गई है। तो इसी तरह से हम सारी लिट्टी बनाएंगे। तो चलिए एक और बना के मैं दिखा देती हूँ। इस तरह से आटे को अच्छे से मसल के लोई बनानी है और फिर इस तरह से दबाते हुए साइड से किनारे दबाते हुए इस तरह से कटोरी बना लेनी है और फिर सत्तू भर देना है और फिर कचौरी के जैसे ही इसको बंद कर देना है। बहुत ही आसान तरीके से बन जाता है ये, हर कोई बना सकेगा अच्छे से। एक बार वीडियो ध्यान से देखिए और वीडियो को पूरा देखिए। और अगर मेरी वीडियोस पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ये देखिए इस तरह से हम लिट्टी बना, सारी लिट्टी बना लेंगे। तो अब ये बाटी कुकर में ही हम इसे सेकेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम सारी लिट्टी है जो रख देंगे इसके अंदर। और पहले कुकर को मैंने थोड़ा सा दो तीन मिनट गरम करके रखा था। आप अगर गांव में बनाना चाहते हैं तो जो अंगारे बना के बनाते हैं ना, वैसे भी आप इसे बना सकते हैं। तो जब तक हमारी लिट्टी पक रही है तो हम चोखा बना लेते हैं। तो बैंगन और टमाटर हमारे अच्छे से भुन चुके हैं, ठंडे भी हो गए हैं, तो अब इन्हें छील लेंगे। टमाटर और बैंगन को दोनों का छिलका हटा लेंगे। साथ में बीच में ही हम लिट्टी को भी चेक कर लेंगे। तो एक साइड से लिट्टी हमारी ये देखिए हल्की हल्की सिक गई है, तो इन्हें पलट देते हैं और पलट के दूसरी साइड भी सिकने देते हैं।
तो बीच बीच में इसे भी चेक करते जाएंगे। और इधर देखिए मैंने टमाटर और बैंगन को भी अच्छे से छील लिया है, तो इसके बैंगन के डंठल हटा देंगे और जो अंदर हमने लहसुन डाला था उसको निकाल लेंगे। तो लहसुन भी अच्छे से पक जाता है, तो लहसुन का और लहसुन का जो फ्लेवर बैंगन में जाता है ना, उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये देखिए इस तरह से लहसुन को निकालने के बाद बैंगन को बारीक बारीक कट कर लेंगे और उसी तरह हम लहसुन को भी कट कर लेंगे बारीक कटा हुआ। तो ये लहसुन पका हुआ है तो बहुत आसानी से कट जाता है। और ये सेम देखिए इस तरह से एक बार देख लीजिए, बैंगन में कीड़ा ना हो, चेक कर लीजिए। और इस तरह से दोनों बैंगन को हम काट लिए हैं। उसी तरीके से हम टमाटर को भी काट लेंगे, थोड़ा छोटा छोटा काट लेंगे, उसके बाद मिक्स करेंगे ताकि चोखा बहुत ही अच्छा बनेगा। तो ये देखिए बैंगन, टमाटर और लहसुन हमने काट लिया है। अब ये देखिए यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, उसमें जो हमने बैंगन, लहसुन और टमाटर काटा था वो डाल देंगे। तो ये बड़े से बर्तन में बनाए ताकि अच्छे से मिक्स कर सके। ये देखिए अब इसमें हम डालेंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट। जो पेस्ट नहीं है, मैंने इसमें दरदरा कूटा हुआ है, आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो बहुत सारा हमने अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट, हरी मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार ले सकते हैं। और अब डालेंगे बहुत सारा हरा धनिया, स्वाद के अनुसार डाल देंगे नमक। और अब इसमें भी जाएगा एक चम्मच सरसों का तेल। और ये दो मीडियम साइज़ के आलू मैंने बॉयल करके रखे थे, उबाल के रखे थे, तो वो भी डाल देते हैं। और अब सारी चीज़ों को हम मैसर की सहायता से मैश करेंगे। अगर मैसर नहीं है तो आप हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। तो अच्छे से सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे तरीके से मिक्स करना है। तो ये देखिए हमारा चोखा भी बनके तैयार हो गया है। तो अब हम हरी वाली जो चटनी बनाएंगे ना, तो थोड़ा सा बाद में हम इसमें हरी वाली चटनी भी दो तीन चम्मच मिक्स करेंगे। फिर ये हमारा बिल्कुल तैयार है चोखा। अब चटनी बनाएंगे। चटनी के लिए मैंने मिक्सी का जार लिया है, उसमें हरा धनिया डाल दिया है, तीन हरी मिर्च डाल दिया है, एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दिया है और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ और आधा नींबू का जूस डाल देंगे। तो बहुत चटपटी सी खट्टी सी चटनी बनेगी, मज़ेदार सी। और अब थोड़ा सा पानी डाल के हम इसे पीस लेंगे, बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। तो ये देखिए ये हमारी ग्रीन वाली मस्त सी चटपटी सी चटनी भी तैयार है, निकाल लेंगे हम इसे। और ये देखिए लिट्टी को भी चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए लिट्टी भी हमारी बिल्कुल परफेक्ट पक चुकी है, यानी कि सिक चुकी है। तो बहुत ही बढ़िया सिकी है ये। हमने बाद में स्लो गैस पर सेका है इन्हें धीरे धीरे, तो बहुत ही बढ़िया सिक के तैयार हो गई है। तो अब हम एक कटोरी में लेंगे घी और घी में बाटी को यानी कि लिट्टी को थोड़ा सा क्रश करके इस तरह से घी में डिप करेंगे, अच्छे से घी में इसे नहलाएंगे और उसके बाद ये देखिए इस तरह से हम निकाल के प्लेट में रखेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हल्की सी क्रश करनी है, तोड़नी है हल्की सी, और इस तरह से घी में डुबाना है और निकाल लेना है। तो ये देखिए लग रही है ना कितनी मस्त, और आ रहा है मुंह में पानी। तो देर किस बात की, आप भी बनाइए फटाफट से और ठंडे ठंडे मौसम में, हल्के ठंडे मौसम में ये लिट्टी चोखे का मज़ा लीजिए। और चलिए सर्व कर देते हैं। तो सर्व किया है हमने हरी चटनी के साथ, और ये हमारा chokha chokha बनाया था वो डाल देते हैं। तो चोखे में मैंने दो चम्मच हरी चटनी भी डाल के मिक्स की है, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका। और ये लीजिए, ये हमारा लिट्टी चोखा बिल्कुल तैयार है। तो देखा आपने हमने कैसे बिल्कुल किचन के सामान से झटपट तैयार किया है। फटाफट से आसान तरीके से ये बन जाता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो इस तरह से घर पे बना के ट्राई करेंगे। तो ये देखिए तोड़ के दिखाती हूँ, फीलिंग देखिए अंदर बिल्कुल परफेक्ट फीलिंग भरी है हमने और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस तरह से घर पे बना लेंगे तो आप बाहर कभी भी नहीं खाएंगे, बहुत ही बढ़िया लगती है घर में बनी हुई। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और मेरी वीडियोज़ पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। आपके सपोर्ट से हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें आगे और नई नई वीडियो बनाने का मन करता है, अच्छा लगता है। तो और वीडियोज़ कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइए। ये देखिए बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बनती है और अच्छी लगती है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो चलिए मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।